नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे काइट बाय zerodha में stop loss and target order कैसे लगाएं। दोस्तों, यदि आप ट्रेडिंग में ज़्यादा लॉस से बचना चाहते हैं तो हमेशा आपको stop loss का यूज़ करना चाहिए। विदाउट stop loss यदि मार्केट अचानक से विपरीत रिवर्स हो जाता है तो आपको ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो हमेशा आपको stop loss के साथ ही ट्रेड करना चाहिए। जहाँ पे भी आप लोग एंट्री लेते हो तो आपको हमेशा stop loss भी पता होना चाहिए और आपको target भी पता होना चाहिए, ताकि आप लोग मार्केट से प्रॉफिट कमा सको और आपका रिस्क मैनेजमेंट है वो ठीक तरीके से बना रहे। यदि आप लोग stop loss का यूज़ नहीं करते हैं तो हम आपको हमेशा कभी भी ज़्यादा लॉस है वो हो सकता है और आपको मार्केट से कभी भी प्रॉफिट है वो नहीं होगा। तो इसके लिए ये बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि मार्केट में stop loss कैसे एंटर किया जाता है, target कैसे एंटर किया जाता है, ये बेसिक चीज़ें आपको सबसे पहले पता होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे zerodha में stop loss and target order कैसे लगाया जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको काइट बाय zerodha एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। यदि आपका इसमें डीमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका डायरेक्ट अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है। डायरेक्टली आप लोग इसमें अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप लोग कम ब्रोकरेज के साथ में इसमें ट्रेडिंग जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पे zerodha kite एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। कुछ इस तरीके से इंटरफेस आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। हम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे कोई भी एक यहाँ पे स्टॉक लेते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे टाटा स्टील स्टॉक को हम यहाँ पे बाई करके आपको stop loss and target का यूज़ कैसे किया जाता है इसमें हम आपको एग्जाम्पल के तौर पे दिखा रहे हैं। सबसे पहले टाटा स्टील के ऑप्शन में हमने क्लिक किया, उसके बाद में ऊपर नीचे में आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक बाई का और एक सेल का। आप लोग इंट्राडे में किसी भी स्टॉक को बाई भी कर सकते हैं पहले और आप लोग उसको पहले सेल भी कर सकते हैं। यदि आप लोग पहले सेल करते हैं तो उसके बाद में आप लोग उसको बाद में बाई भी कर सकते हैं इंट्राडे में। यदि आप डिलीवरी में आप लोग ऐसा करते हैं तो आप लोग डिलीवरी में सिर्फ और सिर्फ पहले बाई कर सकते हैं, उसके बाद में आप लोग उसको सेल कर सकते हैं। फ्यूचर्स में आप लोग पहले सेलिंग भी कर सकते हैं, उसके बाद में आप लोग उसको बाई कर सकते हैं। सिंपली दोस्तों आप किसी भी स्टॉक को बाई करना चाहते हो तो बाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। बाई के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे ऊपर वाली जो भी सारी चीज़ें हैं वो पहले से आपको क्लियर होनी चाहिए कि क्वांटिटी वगैरह क्या होती है, प्राइस क्या होती है, ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। ये चाहे तो आप हमें comment करके पूछ सकते हैं, हम एक अलग से सेपरेट वीडियो में आपको ये बेसिक चीज़ें हैं वो बता देंगे। उसके बाद में हम बात करते हैं दोस्तों, यदि आप लोग stop loss and target को एक साथ लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म का जो ऑप्शन दिया गया है, प्रोडक्ट टाइप में दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक इंट्राडे का और एक आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म का। आपको एक चीज़ क्लियर होनी चाहिए, इंट्राडे में ये दोनों ऑर्डर आप लोग एक साथ यूज नहीं कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों पहले zerodha में ब्रैकेट ऑर्डर था, वो फिलहाल हटा दिया गया है। तो यदि आप लोग दोनों एक साथ यूज़ करना चाहते हैं तो आप इंट्राडे में नहीं कर सकते हैं, लॉन्ग टर्म में आप लोग ज़रूर कर सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पे लॉन्ग टर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। लॉन्ग टर्म का मतलब दोस्तों डिलीवरी, जो भी आप लोग शेयर डिलीवरी में बाय करते हो वो इसमें लॉन्ग टर्म माना जाता है।
तो नीचे में आपको यहाँ पे जीटीटी ऑर्डर दिया गया है, stop loss भी लगा सकते हो उसमें आप लोग, और आप यहाँ पे target भी एंटर कर सकते हो। जीटीटी ऑर्डर जो एक साल तक के लिए वैलिड रहता है, यानी एक साल में आप लाग आपका यदि stop loss एंड ट्रिगर होता है तो आप लोग यहाँ से एग्जिट कर जाओगे, और यदि आपका target अचीव होता है तो वैसे आप लोग मार्केट से एग्जिट कर जाओगे। दोनों में से जो भी पहले होगा तो वही आप लोगों का एग्जिट है वो हो जाएगा और दूसरा ऑर्डर आपका यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। जैसे कि आपने किसी भी स्टॉक को खरीदा है, इस स्टॉक को आपने वन हंड्रेड थ्री रुपये में आपने खरीदा है, आप लोग सौ रुपये का stop loss लगाते हो और उसके बाद में आप लोग यहाँ पे वन हंड्रेड टेन रुपये का target लगाते हो। तो यदि आपका target अचीव हो जाता है तो दूसरा ऑर्डर आपका कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से आप लोग एग्जिट कर जाओगे। ये सिंपल चीज़ें हैं दोस्तों। तो आपको सबसे पहले stop loss एंटर करना है, तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन को यहाँ पे इनेबल करना होगा, stop loss and target को आपको इनेबल करने के लिए। तो आपको सबसे पहले इस पर क्लिक करना है और आपको कितना परसेंट आपको stop loss रखना है ये आपको सबसे पहले यहाँ पे एंटर करना है, और कितना परसेंट आपको यहाँ पे target रखना है ये चीज़ें आपको यहाँ पे एंटर कर देनी है। और उसके बाद में आपको स्वाइप टू बाय के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपका यहाँ पे stop loss and target order दोनों एक साथ में ऑर्डर है वो आपका लग जाएगा। यदि आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो आपको कैसे करना होगा, इसको वापस से आपको डिसेबल कर देना है और आपको यहाँ पे ऊपर में प्रोडक्ट टाइप में आपको इंट्राडे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उस उसके बाद में दोस्तों आपको इंट्राडे में कोई भी आपको stop loss एंड जो target है वो आपको पहले से ऑर्डर लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको किसी भी स्टॉक को खरीद लेना है। जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे टाटा स्टील की वन क्वांटिटी हम यहाँ पे बाई करते हैं। स्वाइप टू बाई के ऑप्शन पे आपको नीचे में क्लिक करना है। हम यहाँ पे मार्केट प्राइस में एक टाटा स्टील का शेयर हमने यहाँ पे खरीदा है। इसको चेक करने के लिए नीचे में आपको पोर्टफोलियो के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने पोर्टफोलियो के ऑप्शन पे क्लिक किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने टाटा स्टील का एक शेयर खरीद लिया इंट्राडे में, वो आपको यहाँ पे पोजीशन के ऑप्शन में हमारे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यदि हम इसमें stop loss and target लगाना चाहते हैं तो आपको एक चीज़ लगानी होगी सबसे पहले। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, जब भी मार्केट आपके फेवर में जाता है, यानी आपने किसी भी स्टॉक में एंट्री ली है, तो यदि उसका प्राइस आपके फेवर में जा रहा है तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको हमेशा target के लिए जाना है। और यदि आपका मार्केट आपके विपरीत में जा रहा है तो आपको हमेशा stop loss एंटर करना है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, यदि आप किसी भी स्टॉक में एंट्री लेते हैं तो आपको बिना देखे आपको सबसे पहले stop loss तो एंटर कर लेना चाहिए। यदि मार्केट आपके फेवर में जाता है तो जाता रहेगा, आपको प्रॉफिट ज़्यादा रहेगा, लेकिन आपको stop loss सबसे पहले आपको एंटर कर लेना चाहिए। यानी आपको एंट्री करते ही मार्केट अचानक से नीचे है वो नहीं गिरे, आपको ज़्यादा लॉस नहीं हो। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको stop loss कैसे एंटर करना है, stop loss एंटर करने के लिए पोजीशन के सेक्शन में आना है, उस स्टॉक के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे कि टाटा स्टील के ऑप्शन पे हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे, उसके बाद में आपको यहाँ पे एग्जिट का जो ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। एग्जिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पे टाइप में दो ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, एक एसएल का दिया गया है और दूसरा दिया गया है दोस्तों एसएलएम का दिया गया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एसएल के बारे में। एसएल का मतलब होता है दोस्तों stop loss, simply stop loss. इस ऑप्शन पे आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे एसएल वाले पे, तो आपको यहाँ पे प्राइस वाले सेक्शन में प्राइस एंटर करने का ऑप्शन मिल जाता है और नीचे में एक ऑप्शन और दिया गया है ट्रिगर का। यहाँ पे आपको ट्रिगर प्राइस भी एंटर करनी पड़ेगी, यानी आप लोग एसएल का यूज़ करोगे तो आपको दो प्राइस है वो एंटर करनी पड़ेगी, एक सिर्फ और सिर्फ प्राइस और एक होगी ट्रिगर प्राइस। इसका मतलब होता है दोस्तों ट्रिगर प्राइस के आसपास में जैसे ही आपकी शेयर का प्राइस आप आता है तो आपका ऑर्डर है वो एक्टिवेट हो जाएगा, ट्रिगर एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे ही ट्रिगर हिट होता है तो आप यहाँ से मार्केट से एग्जिट कर जाओगे, यानी आपने जो भी stop loss लगाया है, जैसे कि आप यहाँ पे स्टॉप एसएल के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया, उसके बाद में आपको प्राइस में हमने यहाँ पे जैसे कि 100 यहाँ पे हमने प्राइस एंटर कर दिया है, प्राइस हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं 100। उसके बाद में हम यहाँ पे ट्रिगर प्राइस में 101 यहाँ पे एंटर कर देते हैं, 101। उसके बाद में आपको स्वाइप टू सेल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। हमारा ऑर्डर लग चुका है दोस्तों। जैसे ही 101 रुपये आएगा तो हमारा ट्रिगर एक्टिवेट हो जाएगा और उसके बाद में 100 रुपीज़ से पहले पहले हमारा ऑर्डर है वो यहाँ से सक्सेसफुली एग्जीक्यूट कर जाएगा, यानी आप लोगों को ज़्यादा लॉस नहीं होगा। यदि 100 रुपये से नीचे आता है और आपने stop loss नहीं लगाया तो आपको ज़्यादा लॉस होगा, तो इसके लिए stop loss हमेशा आपको यूज़ करना चाहिए। तो ये है दोस्तों, इस ऑर्डर को देखने के लिए आपको नीचे में जो ऑर्डर का ऑप्शन दिया गया है इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है ऑर्डर वाले पे, और आपको एक ओपन ऑर्डर में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जो भी आपने ऑर्डर लगाया है वो आपको ओपन ऑर्डर में देखने को मिल जाएगा कि आपने एक एसएल लगाया है, stop loss लगाया है 101 रुपये की ट्रिगर प्राइस का। जैसे ही इतना प्राइस आएगा आप यहाँ से एग्जिट कर जाओगे। अब दूसरा ऑप्शन आता है दोस्तों एक एस एल एम का, तो इसमें यदि आप जाना चाहते हैं तो सबसे पहले ओपन ऑर्डर में जाना है। दोस्तों आपको हमेशा एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी आप कोई भी स्टॉक आपने बाई किया है, आप उसको बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले आपने कोई भी ओपन ऑर्डर लगा रखा है, आपको सबसे पहले उसको कैंसिल करना होगा या फिर उसको आपको मॉडिफाई करना होगा। डायरेक्टली आप लोग वहां से पोजीशन में से आप लोग उसको सेल नहीं कर सकते हो। तो आपको ओपन ऑर्डर में आने के बाद में इस स्टॉक के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आप यहाँ से डायरेक्टली इसको मॉडिफाई कर सकते हो। मॉडिफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है और मैंने जो पहला ऑप्शन बताया था आपको एसएल का, सेकंड ऑप्शन का यूज़ भी आप लोग stop loss यूज़ करने के लिए कर सकते हो, दो जो है दोस्तों एस एल एम का। एस एल एम का मतलब होता है दोस्तों stop loss market order. जैसे ही आप लोग एस एल एम के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आप यहाँ पे प्राइस एंटर नहीं कर सकते हो, आपको सिर्फ और सिर्फ नीचे में ट्रिगर प्राइस यहाँ पे आपको एंटर करना है, यानी आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ एक ही प्राइस एंटर करना है, वो है ट्रिगर प्राइस। जैसे ही ट्रिगर प्राइस हिट होता है उसके नीचे आप लोग यहाँ से मार्केट से एग्जिट कर जाओगे, आपको ज़्यादा लॉस इसमें भी नहीं होगा। तो आप लोग एस एल एम का यूज़ है वो एक ही प्राइस के तौर पे आप लोग कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पे एस एल के ऑप्शन पे क्लिक किया, एस एल एम के ऑप्शन पे, और हमने यहाँ पे 101 के ऑप्शन पे क्लिक करके और मॉडिफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है। अब हमारा ऑर्डर यहाँ से मॉडिफाई हो चुका है, एस एल एम लगा दिया है हमने। जैसे ही इसका प्राइस एक, एक सौ एक रुपये आएगा, इससे नीचे आएगा, जस्ट हमारा ऑर्डर यहाँ से एग्जिट कर दिया जाएगा और हमें यहाँ पे ज़्यादा लॉस है वो नहीं होगा। तो ये है दोस्तों stop loss लगाने का तरीका। सबसे पहले अब हम बात करते हैं यदि मार्केट हमारे फेवर में जा रहा है और हमें target एंटर करना है, यानी आपको target के लिए जाना है तो कैसे एंटर करना होगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको फिर से ऑर्डर्स के सेक्शन में आना है, नीचे की साइड में और आपको यहाँ पे जो ओपन ऑर्डर रहता है, जो आपने stop loss रखा है, उसी ऑर्डर को आपको मॉडिफाई कर देना है, या फिर आप कैंसिल करके भी कर सकते हो, लेकिन आपको मॉडिफाई करना अच्छा रहेगा। तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, जो भी आपका शेयर है इस पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे मॉडिफाई के ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एसएल और एसएलएम की जगह आपको यूज़ करना है लिमिट प्राइस को। लिमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और आपको सिर्फ और सिर्फ एक प्राइस यहाँ पे एंटर कर देनी है। जैसे कि हम यहाँ पे इस स्टॉक को वन हंड्रेड टेन रुपये में या फिर वन हंड्रेड फाइव रुपये में बेचना चाहते हैं तो आपको वन हंड्रेड फाइव यहाँ पे एंटर कर देना है और नीचे में आपको यहाँ पे स्वाइप टू मॉडिफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इसका प्राइस वन हंड्रेड फाइव रुपये आएगा या फिर जो भी आपने target लगाया है जितना प्राइस आएगा आपका ऑर्डर यहाँ से एग्जीक्यूट कर जाएगा। ओपन ऑर्डर में से यहाँ से हट जाएगा और आपका एग्जीक्यूट वाले ऑप्शन में चला जाएगा, यानी आपने शेयर है वो target प्राइस में बेच दिया। तो सिंपली दोस्तों target प्राइस को आपको समझना होगा, एक लिमिट प्राइस ही एक target प्राइस है। आप लोग जो लिमिट यूज़ करोगे उसी को हम यहाँ पे target प्राइस बोलेंगे। यानी आपको stop loss के लिए तो जो आप नीचे का प्राइस है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो और आप लोग लिमिट यूज़ करोगे वो आपका target प्राइस रहेगा। तो इंट्राडे में आप लोग दोनों को एक साथ यूज़ नहीं कर सकते हैं, एक ऑर्डर आप लोगों को यूज़ करना है। जो भी मार्केट आपके फेवर में जा रहा है तो आप target यूज़ करोगे और यदि आपका मार्केट विपरीत जा रहा है तो आप लोग यहाँ पे stop loss का यूज़ करोगे सिंपली, और आप इस तरीके से stop loss and target को यूज़ कर सकते हो सिंपली। तो, तो दोस्तों ये बेसिक चीज़ें आपको सबसे पहले Stock Market में आपको पता होनी चाहिए। सो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।